मुरझा गई रजनीगंधा। जी हाँ, 1974 में आई रजनीगंधा में दीपा के अभिनय से प्रसिद्ध हुई अभिनेत्री Vidya Sinha आज़ादी के वर्ष 15 नवंबर 1947 में जन्मी और आज़ादी के दिन यानी 15 अगस्त 2019 को इस दुनिया से अलविदा कह गई। Vidya Sinha का जन्म 15 नवंबर 1947 को राणा प्रताप सिंह के एक विनम्र परिवार में मुंबई में हुआ। Vidya Sinha मिस बॉम्बे भी रह चुकी हैं। उन्होंने मॉडलिंग और अभिनय का सफर शुरू किया। 1974 में आई राजा काका Film से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। हीरो थे करण कुमार, लेकिन उन्हें पहचान मिली 1974 में ही रिलीज Film रजनीगंधा से। Vidya Sinha ने दिग्गज अभिनेता और निर्माता निर्देशक राज कपूर को उनकी Film सत्यम शिवम सुंदरम के मौजूद दृश्यों के चलते Film में काम करने के लिए मना कर दिया था। शादी के बाद कई अभिनेत्रियों के करियर पर ब्रेक लग जाता है, लेकिन Vidya Sinha फिल्मों में आने से पहले साल 1968 में अपने एक पड़ोसी से वेंकटेशनर अय्यर से प्रेम विवाह कर दिया था। इनकी प्रसिद्ध फिल्में थी रजनीगंधा, छोटी सी बात, पति पत्नी और वो, इनकार आदि। 12 वर्ष की अवधि में 30 फिल्मों से भी अधिक फिल्मों में अभिनय किया। निर्देशक राज सिप्पी ने उन्हें 1981 में रिलीज जोश Film के लिए निर्देशित किया, जिसमें उन्होंने एक बहुत ही भयावह नकारात्मक भूमिका निभाई, भिखारियों से सिक्के चुराने वाले एक गैंगस्टर की। 1986 में फिल्मों से आपने संन्यास ले लिया था। उन्हें आखिरी बार 2011 में सलमान खान की Film बॉडीगार्ड में देखा गया। Vidya Sinha ने कई टीवी सीरियल में भी काम किया। 2000 में बहुरानी, 2004 में काव्यांजलि, हम हैं ना और 2018 में कुल्फी कुमार बाजे वाले में दादी का अभिनय किया और ये इनका आखिरी टीवी सीरियल था। 15 तारीख को ही जन्म हुआ और 15 तारीख को ही दुनिया से अलविदा कहने वाली Vidya Sinha एक ऐसी अभिनेत्री रही है जिन्होंने बहुत ही कम समय में एक ऐसी मंजिल उन्होंने पाली थी जो बहुत कम लोगों के नसीब में होती है।